नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से हम स्वागत करते हैं आपके अपने परिवार यूनिक परिवार में। दोस्तों आज हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपके कोर्सेस, सारे कोर्सेज से रिलेटेड भी है और साथ में ही आपके दिनचर्या से भी रिलेटेड है, आपके डेली रूटीन से भी रिलेटेड है, आपके जिंदगी से भी रिलेटेड है। कई लोगों की जिंदगियां इस टॉपिक को ना समझने में भी खत्म हो जाती हैं। सबसे पहले हमने बताया था अभी पिछले वीडियो में कि साइबर सिक्योरिटी क्या होता है, ये चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। लेकिन अब हम आपको बता रहे हैं कि ये जो साइबर सिक्योरिटी होता है इसको हम लोग कैसे इस्तेमाल करें या फिर cyber crime से बचने के लिए हम लोग कैसे काम करें, हमें क्या क्या करना चाहिए। यहां पे हम लोग कह सकते हैं कि व्हाट शुड आई डू, हमें क्या करना चाहिए दोस्तों, इन चीजों को हम लोग जानेंगे आज, ठीक है। इससे पहले सभी लोग क्या करेंगे कि एक बार वीडियो को लाइक कर देंगे और जो लोग भी नए हैं सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे के नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलते रहें। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि हमें क्या करना चाहिए। एक बात जान लो, कोई भी पासवर्ड आप यूज कर रहे हो, कोई भी पासवर्ड, चाहे एटीएम का पासवर्ड हो, चाहे आपके फोन का पासवर्ड हो या फिर नेट बैंकिंग का पासवर्ड हो, कोई भी पासवर्ड हो, update your password every two month. क्या करना चाहिए? सबसे पहले हमें update your password every two month. हमें क्या करना चाहिए? हर दो महीने में अपने पासवर्ड को चेंज कर लेना चाहिए, अपडेट करना चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट चीज यही है। हम क्या करते हैं, भूल जाते हैं। पांच साल तक हमारे एटीएम का पासवर्ड एक ही रहता है। अब क्या है, कभी भी धोखा आपके साथ हो सकता है, तो उससे बचने के लिए हमें हर दो महीने में अपने पासवर्ड को याद रखना चाहिए। और ये सोच रहे हो कि कैसे इतना पासवर्ड याद रहेगा, तो अपना दिमाग लड़ाओ, याद कर लो, कोई दिक्कत नहीं। बाकी अगर कोई समस्या तो नीचे दिए कॉन्टेक्ट नंबर में बहुत चीजें बताऊंगा मैं, ठीक है। दूसरी चीज, different password use different account. दूसरी चीज क्या हम बताएंगे आपको कि different password use different account. एक बात जान लो, हमें हमेशा क्या करना चाहिए, डिफरेंट पासवर्ड को डिफरेंट अकाउंट में यूज करना चाहिए। इस बात को ध्यान में आप रख लो। हमेशा हमें क्या करना चाहिए, हमेशा अगर हमारा एक अकाउंट है तो उस अकाउंट में दूसरा पासवर्ड, दूसरे अकाउंट में दूसरा पासवर्ड, हमेशा बच के रहो, बच के रहो, क्योंकि cyber crime बहुत आगे बढ़ चुका है, आपके पलक झपकते ही काम हो जाता है। तो different password use different account. दोस्तों तीसरा चीज, हमें जो है अननोन लिंक से नहीं जुड़ना चाहिए। जो भी आपके अननोन लिंक्स आते हैं, don't click on unknown links. हम लोग यहां पे कह सकते हैं कि don't click on unknown link.
ये क्या मतलब क्या हुआ कि आपका हमें जो है अननोन लिंक पे नहीं क्लिक करना चाहिए, ध्यान रखना इस चीज को। जैसे मान लो कोई भी पासवर्ड, आ, कोई भी नोटिफिकेशन आता है, फटाक से क्लिक करके अरे सलमान खान की फोटो देख लेते हैं, कैटरीना की फोटो देख लेते हैं। अब उस फोटो को देखने के चक्कर में आपका फोन हैक हो गया, उस फोटो को देखने के चक्कर में आपका लैपटॉप हैक हो गया। तो इसलिए हमेशा ध्यान रखें कि हमें जो है, हमें जो है अननोन लिंक पे क्लिक नहीं करना चाहिए और कभी नहीं भूलना चाहिए कि हमें इस पे क्लिक करना भी है। दूसरी चीज, हमें लाइफ में जब कभी पेमेंट करना हो, व्हेन पेमेंट करना हो, क्या करना हो, पेमेंट करना हो, तो हमेशा H T T P S double black slash, हमेशा एक चीज ध्यान देना चाहिए कि हमें क्या H T T P S ये लगा है कि नहीं। इसका मतलब होता है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, और इसी से क्या होती है, आपके वेबसाइट की आपके सिक्योरिटी दर्शाती है। कहने का मीन क्या है कि अगर कहीं पे एच टी टी पी एस नहीं लगा हुआ है तो बिल्कुल कतई वहां पे आप पेमेंट ना करें, वो फ्रॉड वेबसाइट है और उस फ्रॉड वेबसाइट से क्या होगा, आप बर्बाद हो सकते हैं। इस बात को ध्यान में आप रखना। तो ऐसी जगहों पे हमें क्लिक नहीं करना चाहिए जहां पे एच टी टी पी एस ना लगाओ। तीसरी चीज, हमें गूगल पासवर्ड बना लेना चाहिए। हमें कुछ नहीं पता है तो you can create a Google password, आप गूगल पासवर्ड बना लो। क्या कर सकते हो, you can create a Google password. आप जो है गूगल पासवर्ड बनाना सीख लो, गूगल पासवर्ड बनाओ, उसको इस्तेमाल करो, गूगल क्लाउड यूज करो, वो भी सिक्योर है आपका। बाकी ऐसे ही आपको कंप्यूटर की अपडेट्स, न्यूज अपडेट्स, वीडियोस आपको uniqueonlineguru पे मिलता रहेगा और मैं ratnakar आप लोगों की सेवा में हमेशा हाजिर रहूंगा। दूसरी चीज एक इंफॉर्मेशन दे दें कि आप लोगों के o level, DCA, DCA, PG, DCA, MCA सारी classes live recorded, PDF, study material सब कुछ इसी चैनल पे अवेलेबल है। अगर आपको जुड़ना चाहते हैं तो नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे आप कांटेक्ट करें, वहां से आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सभी लोगों को जय हिंद।